दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Vedanta Ltd के साथ में पांच ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है ग्लेनमार्क लाइफ साइंस लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 632 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 22.50 रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो कंपनी ने सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर की अनाउंस कर दी है। अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ग्रेडियंट इंफोटेनमेंट लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस मात्र 4.88 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। जी हाँ, ये एक पेनी स्टॉक है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस करके रखा है वन इस टू थ्री के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के तीन स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ बोनस मिलेगा, मतलब टोटल में जो आपके तीन स्टॉक्स हैं वो चार स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड stock bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर की रहने वाली है। याद रखिएगा, ग्रेडियंट इंफोटेनमेंट के बोनस का बेनिफिट अगर आप लोगों को चाहिए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है हेरिटेज फूड्स लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 229 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है एटीन्थ ऑफ अक्टूबर को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड एंड साथ ही साथ में क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है कॉनकोर लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 700 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कॉनकोर लिमिटेड ने भी यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है। जो डेट रहने वाली है मीटिंग की वो सेकंड ऑफ नवंबर की रहने वाली है और जो पर्पस है वो सेम ही रहेगा, डिविडेंड एंड क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को लेकर के। आप इन दोनों बोर्ड मीटिंग्स वाली स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा, because जिस भी कंपनी ने अपनी डिविडेंड हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली एक काफी अच्छा डिविडेंड अनाउंस किया और साथ ही साथ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ग्रोथ रिपोर्ट करी, उस स्टॉक के अंदर में हमें एक शानदार रैली यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो प्लीज दोनों बोर्ड मीटिंग्स वाली स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Vedanta Ltd। Vedanta Ltd की तरफ से एक बहुत बड़ा और बहुत पॉजिटिव अपडेट निकल के आ रहा है। फाइनली Vedanta Ltd ने जो है अपना पहला कदम उठा लिया है डीमर्जर को लेकर के एंड यहाँ पे पहली कंपनी को डीमर्ज करके इनकॉर्पोरेट कर दिया है, जो कि वेदांता का बेस मेटल यूनिट है। अगर थोड़ा डिटेल के अंदर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे एक्सचेंज फाइलिंग के अंदर में Vedanta Ltd ने डिक्लेयर किया है कि उन्होंने यहाँ पे एक नई कंपनी फॉर्म कर दी है जिसका नाम रहेगा वेदांता बेस मेटल्स लिमिटेड और ये जो कंपनी है अभी फिलहाल वेदांता के पास में जो इनका बेस मेटल यूनिट है उसको डीमर्ज करके इस कंपनी को अलग नाम से लिस्ट कर दिया गया है। ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हो चुकी है और यहाँ पे जो शेयर कैपिटल है इस कंपनी का वो वन लाख का है। एंड आने वाले टाइम में जैसे यहाँ पे कंपनी पूरी तरीके से डीमर्जर अनाउंस करेगी, ये जो कंपनी है वेदांता बेस मेटल्स लिमिटेड, ये स्टॉक मार्केट के ऊपर में लिस्ट कर दी जाएगी। फिलहाल के लिए बता दूं वेदांता बेस मेटल्स लिमिटेड की जो होल्डिंग है 100% शेयर होल्डिंग अभी Vedanta Ltd के पास में है। तो डीमर्ज होने के बाद में जैसे जैसे शेयर होल्डर्स यहाँ पे आ जाएंगे वैसे वैसे शेयर होल्डिंग यहाँ पे डिवाइड हो जाएगी। जिस हिसाब से Vedanta Ltd की शेयर होल्डिंग है उसी हिसाब से इसकी भी शेयर होल्डिंग होती हुई हमें देखने को मिल जाएगी। और साथ ही साथ में बता दूं एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा यूनिट है Vedanta Ltd का। एंड Vedanta Ltd का जो टोटल ऑपरेटिंग प्रॉफिट रहा था फाइनेंशियल ईयर 2023 के अंदर में, उसमें से 5% ऑपरेटिंग प्रॉफिट सिर्फ इसी बेस मेटल यूनिट से आया था। तो काफ़ी अच्छी कंपनी रहेगी है वेदांता बेस मेटल्स लिमिटेड। जैसे ही स्टॉक मार्केट के ऊपर में लिस्ट होगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। तो यहाँ पे फाइनली वेदांता की तरफ से काफ़ी बड़ा स्टेप उठा लिया गया है डीमर्जर को लेके। अब ऐसे ही पांच और कंपनीज को भी Vedanta Ltd डीमर्ज करेगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। यही पांच स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.